गौलियर मैं पुलिस दोरा लोटेरी दुल्हनों को भले ही ग्रफतार कर जेल भेज दिया गया था लेकिन गुरक दंडे का माश्टर माइन पुलिस के हाथ नहीं लगा था जहां उज्ञैन पुलिस ने अपनी सूजबुस से माश्टर माइन को ग्रफतार कर दिया है गौलियर जिले के बिलावा थाना शित में रहने बाले एक कपड़ा कारोवारी नागेंदर जैन को लाख रुपए का चूना लगा कर फरार हुई लोटेरी दुलहनों को भले ही पुलिस ने ग्रफतार कर जेल भेज दिया था लेकिन इस गोरक धन्दे का मास्टर माइंड पुलिस के हाथ नहीं लगा था उज्जेन पुलिस ने दो दिन पहले मास्टर माइंड संदीप को ग्रफतार किया था संदीप के खिलाफ गॉलियर के अलाबा उज्जेन और रिंदौर मैं भी धोकाधड़ी के मामले दर्ज है गॉलियर पुलिस आरूपी संदीप मित्तल को पूछताश के लिए यहां लाई है आरूपी संदीप ने पुलिस के सामने कई खुलासे किये है सदीप का कहना है कि बहें उम्रदराज धनाध है खर के लोगों पर नजर रखता था और उन्हें नंदनी और रिंकी जैसी पहले से शादी सुधा लड़कियों के जरिये अपने जाल में फसाता था और फिस शादी का जहांसा देकर 10 से 15 दिनों में ही लड़कियां चपत लगा कर गायब हो जाती थी नंदनी और रिंकी डवरा कोट में सरेंडर करने के बाद जेल भेजी जा चुकी है बिलोगा के नागेंदर जैन और उनके भाई को नंदनी और रिंकी के जरिये मूर्क बनाये गया था दोरो लड़कियों उनकी घर से 15 लाख रुपे का माल मश्रुक लेकर फरार हो गई थी पुलिस का कहना है कि संदीब से पूछताच की जा रही है उससे कुछ और वार्दातों का खुलासा हो सकता है इसको टाइम हो गया है और इसमें एक व्यापारी वो साइट पे ऑनलाइन शादी तया हुई थी और फिर शादी के अगले ही दिन इनके जेवरात और ये सब लेके दुलान और उसके साथ के लोग चले जाए थे बाद में उसमें कुछ ग्रिफतारिया हुई थी मुख्यार उपी को अभी दो दिन पूर उज्जैन से ग्रिफतार किया गया है और प्रियास किया जा रहा है कि जो जेवरात और पैसे व्यापारी से इठे गयते हैं वो अबस मिलने हैं ग्वालियर से लोकेंदर सिंग कुछ वाहा की रिपोर्ट पीके युनिवर्सिटी बिल्ड अ ग्रेट करियर एट पीके युनिवर्सिटी अधिशन ओपन पर मेडिकल सांस, बिफर्मा, M. pharma, B. sc, B. tech, M. tech and polytechnic diploma प्रिफ्टेखनोव ट्व टप्क युनिवर्सिटी.दू.दू.ड अठरेस तन्रा विलेच, जासी, रोट शिपुरी